नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही आरोही के चैनल पे एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। Aarohi cooking A cooking. तो चलिए आज मैं लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए झारखंड और बिहार की सबसे स्पेशल रेसिपी बाटी चोखा, लिट्टी चोखा। इनको बनने के बाद बाटी को घी में डुबो करके अच्छे से सर्व करते हैं। देसी घी में अच्छे से इनको डुबो दीजिए, इस तरह से सर्व करते हैं और बहुत प्यारी लगती है बाटी। दाल बाटी चोखा हमने बनाया था, बट यहाँ पे हम दाल की रेसिपी नहीं दिए हैं, सॉरी, अगले वीडियो में दे देंगे। तो देखिए हमने दो तरह से आप लोग को दिखा रहे हैं, अपने बैगन को भून रहे हैं। एक तो तंदूर है ये, ये जो ढक के भून रहे हैं इसे तंदूर कहते हैं। हम बाटी भी इसी में बनाएंगे और गैस पे जाली रखे हैं। इस साइड बैगन को ऊपर से छिलके के ऊपर इस पर ऑयल लगा दीजिएगा। अब बैगन को जब भी भूने चार टुकड़ों में नीचे से लगे रहने दीजिए, लेकिन चार टुकड़ों में कट करके इनके कीड़े मकोड़े चेक कर लीजिएगा, अंदर बैगन में हो सकते हैं। लेकिन और कट करके भूनने से बैगन में जो पानी आता है वो नहीं आएगा और गैस खराब भी नहीं होता। और ध्यान देते रहिएगा, अपने बैगन को पलटते रहिएगा और टोमेटो को भी। कोई कोई टोमेटो छोटा था तो आगे पीछे भून कर तैयार होंगे तो उनको अलग से निकाल के रखते जाइएगा और इसी तरह से अपने बैगन को भून लीजिएगा। उसके बाद इनका छिलका उतार लीजिएगा। और हम अपने बैगन में सामग्री देख लेते हैं चोखे में कि क्या-क्या लेंगे। हमने सिंपल ही लिया है, कोई मसाला वगैरह हम नहीं लेंगे। हमने हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन को कद्दूकस कर लिया है और हरी धनिया और प्याज लिया है दो बड़े। अब हम इनमें नमक लेंगे और ढेर सारा इसमें ऑलिव ऑयल लेंगे, तेल लेंगे। इसमें आधी कलछुल हमने तेल ऐड कर दिया था। चोखा में तेल ज़्यादा रहता है तो ही ये टेस्टी बनता है। तो देखिए इनको हम हाथों से नहीं मसलेंगे, वो अच्छा नहीं लगता है। हम कलछल से ही एक साथ इनको मिक्स कर लेंगे। कलछल से मसल लीजिए और इनको मिक्स कर दीजिए। अच्छे से भून गए हैं तो ये अच्छे से मसल भी जाएंगे। तो देखिए अब हमारा चोखा जो है हमने तैयार कर लिया है। अब हम बाटी और लिट्टी बनाते हैं। इसको बनाने के लिए इसमें बेसन ज़रूर लीजिएगा, बराबर मात्रा में आटा और बेसन। इससे हमारी बाटी जो है वो सॉफ्ट बनती है। बहुत लोगों ने शिकायत किया था, मतलब हमने सुना है कि बाटी उनकी oven में कड़ी हो जाती है और तंदूर में भी। तो देखिए यही ट्रिक्स देखते जाइए और सुनते जाइए। आटे को हमने दूध से गूथा है, ना कि पानी से।
कड़ा आटा गूंथना है, बाटी का कड़ा आटा रहता है। आप जितनी अच्छे तरह से आटे को गूँथेंगे उतनी ही अच्छी आपकी बाटी बनेगी। और सिर्फ हम इसमें एक चम्मच देसी घी लिया है ऊपर से और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से आप मसल लीजिए आटे को, जितना गूँथेंगी यहाँ पे आप इसको अच्छे से गूँथना है। और दूध से हमने इसीलिए बनाया है, आप oven में भी इस तरह से बाटी बनाएंगी तो आपकी बाटी कड़ी नहीं होगी और तंदूर में भी। अब हम इनके छोटे-छोटे लोइयाँ कर लेते हैं। आप जितना बड़ा बनाना है उतना बड़ा कर लीजिए। हमें तंदूर में बनाना था तो थोड़ा छोटा-छोटा ही रखेंगे। उपले में भी बनती है बाटी, उसमें और मज़ा आता है, सौंधा सौंधा सा खुशबू आता है गाय के जो उपले आते हैं। लेकिन यहाँ पे हम तंदूर में ही बना रहे हैं, ये भी बहुत टेस्टी बनेगी। अब हम तंदूर को अपने हीट करके रखा था। अब हम इसमें बाटी ऐड करने के बाद गैस को स्लो कर देंगे, क्योंकि धीमी आंच पे ही सेकेंगे, वरना ऊपर से बाटी सिक के अंदर से कच्ची रह जाएगी। अब हम इनको ढक लेंगे और हम बीच में इनको चेक करते रहेंगे, ध्यान देते रहेंगे, वरना बाटी हमारी जल जाएगी। और चिमटे से इनको, हाथों से नहीं, आपके हाथ जल जाएंगे, चिमटे से पलट लीजिएगा। एक एक करके ध्यान दे के हर एक बाटी को पलट लीजिएगा। बीच में गैस की आंच ज़्यादा लगती है तो उसे आप बाटी को आगे पीछे करते रहिएगा। और देखिए यही बाटी बनने का, अच्छी बाटी ये बन के तैयार होगी, क्योंकि ये पूरी बाटी हमारी फट गई है। तो इसका ये मतलब होता है कि हमने आटा बहुत परफेक्ट लगाया था। इस तरह से अगर आपकी बाटी फट रही है तो घबराइए नहीं, समझ जाइए कि आपने आटा बहुत अच्छे से लगाया था। यहाँ पे देखिए अभी थोड़ी थोड़ी सी ही हमारी बाटी फटी थी, अब हमारी पूरी बाटी फट गई है, एक भी बाटी ऐसी नहीं है जो नहीं फटी है। देखिए अब हम सर्व कर लेंगे इनको देसी घी में मिक्स करके बाटी को सर्व करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.